हेलो स्टूडेंट्स, आप सभी का स्वागत है आपके अपने चैनल Target Semester में। मैं हूं अमृत राय और आज हम डिस्कस करने वाले हैं Business Organisation के मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज, यानी ये वो एमसीक्यूज हैं जो पिछले साल आपके यूनिवर्सिटी ने आपसे पूछा था, यानी आपके सीनियर से पूछा था। वो क्वेश्चन हम आज आपके लिए लाए हैं। बड़ा स्पेशल क्वेश्चन होता है ये पीवाईक्यू, क्योंकि काफी सारे क्वेश्चंस पीवाईक्यू से आते हैं। मैं आपसे बार-बार बोलता हूं कि किसी भी परीक्षा की आपको अगर तैयारी करनी है तो पहले ये देख लो कि इस परीक्षा में पिछले वर्षों में कैसे क्वेश्चंस आए हैं, कैसे प्रश्न पूछे गए, ठीक उसी प्रकार से उससे मिलते जुलते प्रश्न ही आगे आपके आने वाले फ्यूचर में भी पूछे जाते हैं। चलिए, अच्छा, एक इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन आप सभी के लिए कि आप सभी ने अगर हमारा अभी तक सारथी बैच ज्वाइन नहीं किया, क्योंकि स्टूडेंट्स हमारे जो हैं यूट्यूब के वो बड़े डिपेंडेंट रहते हैं केवल यूट्यूब के चंद वीडियोस पे। तो भाई अगर आपको 20-25 नंबर लाना है हर सब्जेक्ट में तो यूट्यूब का वीडियो देख लीजिए, काम चल जाएगा। लेकिन अगर आपको 100 में से 90 नंबर लाना है, 95 नंबर लाना है, 80 नंबर लाना है, 85 नंबर लाना है, whatever you can expect maximum, तो फिर आपको ज्वाइन करना पड़ेगा हमारा सारथी बैच। इंतजार कर रहा है बेसब्री से आप सभी का। आपके टारगेट गुरुकुल मोबाइल ऐप पे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया गया है टारगेट गुरुकुल ऐप का, वहां से ऐप डाउनलोड करिए, सारथी को ज्वाइन करिए। एक और चीज, आप सभी को WhatsApp Group भी ज्वाइन कर लेना है। हमारा जो WhatsApp Group है सारथी फॉर बीकॉम fist semester का, उसका भी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया गया है, उसको जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा ताकि फ्यूचर में जो भी कम्युनिकेशन है वो हमारी WhatsApp Group के जरिए आपसे हो सके। चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन Business Organisation का पूछा गया है, liability of a sole proprietor is, यानी एकाकी व्यापारी के उत्तरदायित्व कैसे होते हैं? अनलिमिटेड। हमेशा याद रखना, चाहे वो पार्टनरशिप बिजनेस हो, चाहे वो सोल प्रोप्राइटरशिप बिजनेस हो, दोनों में सभी लोगों का, पार्टनरशिप में सारे पार्टनर्स का अनलिमिटेड है और सोल प्रोप्राइटरशिप में जो सोल प्रोप्राइटर है, जो उसका मालिक है, उसका भी लायबिलिटी अनलिमिटेड है। अनलिमिटेड लायबिलिटी का मतलब क्या है कि अगर जरूरत पड़ी, अगर बिजनेस की संपत्ति सफिशिएंट नहीं है, पर्याप्त नहीं है बिजनेस के कर्जों को चुकाने के लिए, तो आपकी व्यक्तिगत संपत्ति, आपका घर का बर्तन, आपका घर, आपका दुआर सगरी बेच दिया जाएगा और बिजनेस की संपत्ति, बिजनेस का जो दायित्व है उसको चुका दिया जाएगा। मतलब अनलिमिटेड लायबिलिटी का मतलब ये होता है कि आपके पर्सनल एसेट्स पे भी खतरा मंडरा मंडरा रहा होता है। अगला question, one man control is best in this world. एक इंसान का नियंत्रण दुनिया का सबसे बेहतर नियंत्रण है। किसने कहा था? विलियम आर बेसेट ने कहा था। किसने कहा था? याद रखिएगा, विलियम आर बेसेट साहब ने कहा था कि one man control is best control in the business in in world. क्यों क्यों ये स्टेटमेंट कहा गया? जब हम एक पार्टनरशिप चलाते हैं तो पार्टनरशिप में कोई भी काम करने से पहले हमें म्यूचुअल कंसेंसस लेना पड़ेगा, यानी हर इंसान की सहमति लेनी पड़ेगी। अगर एक इंसान भी असहमत है तो वो काम नहीं हो सकता है। कंपनी बना रहे हैं आप तो कंपनी में आपको रेजोल्यूशंस पास करने पड़ते हैं। अगर रेजोल्यूशन पास नहीं हुआ तो डिसीजन भी नहीं लिया जा सकता है। लेकिन अगर एक इंसान है तो उसकी मर्जी चलती है, वो जैसे चाहता है वैसे कंपनी को चलाता है, वो जैसे चाहता है वैसे अपने बिजनेस को चलाता है।
और इसी स्टेटमेंट को ध्यान में रखते हुए हमारा एक सबसे बेहतरीन कंपनी का फॉर्मेट लाया गया। लोगों की मंशा थी कि भाई कंपनी का मैं इकलौता मालिक रहूँ, तो क्या बन गया, वन पर्सन कंपनी। ये जो वन पर्सन कंपनी का कंसेप्ट है, पैसा ऑर्गेनाइजेशन। और एक विद्यार्थी के लिए सक्सेस के लिए क्या जरूरी है, द अमृत पाठशाला को सब्सक्राइब करना, ठीक है। चलिए कर लीजिएगा ध्यान से। अगला question, the industry which provides support service is called. उद्योग जो अन्य उद्योगों की सहायता या सेवा प्रदान करता है उसे हम क्या कहते हैं, क्या कहते हैं, tertiary industry. The industry which support other industry is called tertiary industry. इसको हम सपोर्ट सेक्टर भी कहते हैं, इसको हम सर्विस इंडस्ट्री भी कहते हैं, इसको हम सर्विस सेक्टर भी कहते हैं, क्योंकि इसमें सामान का प्रोडक्शन नहीं होता है। इधर देखिए, इसमें सामान का प्रोडक्शन नहीं होता है, इसमें सामान को जहां बना है यानी प्लेस ऑफ प्रोडक्शन जो है वहां से प्लेस ऑफ कंजम्पशन तक पहुंचाने का काम किया जाता है। कौन सा इंडस्ट्री है? Tertiary industry. चलिए, अच्छा, टर्सरी इंडस्ट्री को अलग से क्लासीफाई करके बना दिया गया ऑक्सिलरीज टू ट्रेड, इसमें कोई अंतर नहीं होता है, ठीक है। Auxiliaries to trade is exactly equal to tertiary industry या सर्विस सेक्टर। अगला question, which of the following is not an example of non economic activity. निम्नलिखित में से कौन सा गैर आर्थिक गतिविधि का उदाहरण नहीं है? टीचिंग। टीचिंग नहीं है, गैर आर्थिक गतिविधि का उदाहरण नहीं है। ध्यान से क्वेश्चन को पढ़िएगा, बड़ा सही क्वेश्चन फ्रेम किया गया। पहले पूछा गया है कि गैर आर्थिक गतिविधि और पूछा गया नहीं है, मतलब ये पूछने की कोशिश की जा रही है कि कौन सी आर्थिक गतिविधि है, कौन सी इकोनॉमिक एक्टिविटी है। तो भाई पैट्रियोटिज्म, राष्ट्रीयता, राष्ट्र प्रेम, ये इकोनॉमिक एक्टिविटी थोड़ा होती है। देश से प्यार करते हो पैसा पाने के लिए थोड़ा ना। दूसरा सेंटिमेंट, भावनाएं, भावनाएं में क्या पैसा मिलता है तुमको? पैसा मिलता है। अगला सिंपैथी, सहानुभूति में भी पैसा नहीं मिलता है। लेकिन टीचिंग, जैसे मैं पढ़ा रहा हूँ तो मुझे तो पैसा मिलता है, मैं तो पैसा कमाता हूँ, ठीक है, ठीक ठाक कमा लेता हूँ, बस खाने भर का, बस ज्यादा नहीं कमा पाता हूँ, धीरे धीरे कमा लूंगा अगर आपका सहयोग रहेगा तो, ठीक है। चलिए अगला question, dash is an economic activity in which specialised body of knowledge is required. Dash एक आर्थिक गतिविधि है जिसमें विशेष ज्ञान की आवश्यकता है। किसमें आवश्यकता है भाई विशेष ज्ञान की? प्रोफेशन में आवश्यकता है। प्रोफेशन की सबसे बड़ी खासियत यही होती है कि प्रोफेशन एक इंसान में प्रोफेशनल तभी बन पाता है, जैसे मैं टीचर तभी बन पाया हूं जब मेरे पास एक स्पेशलाइज्ड नॉलेज है, एक स्पेशलाइज्ड स्किल है कि मैं आपको समझा सकता हूं। अगर मेरे पास खूब ज्ञान भरा होता ठूस ठूस के दिमाग में, लेकिन बोलने नहीं आता, आपको समझाने नहीं आता, तो मेरा ज्ञान व्यर्थ था, मैं आपको पढ़ा नहीं पाता, मैं कमा नहीं पाता, ठीक है। सो प्रोफेशन की सबसे बड़ी खासियत होती है कि स्पेशलाइज्ड बॉडी ऑफ नॉलेज यहाँ पे जरूरी होता है, एक स्पेशलाइज्ड स्किल सेट भी जरूरी होता है। जैसे सीए, उसके पास अकाउंट्स का नॉलेज है, फाइनेंस का नॉलेज है, जैसे सीएस उसके पास लॉ का नॉलेज है, उसके पास सेक्रेटरियल स्टैंडर्ड का नॉलेज है, ठीक है। इंजीनियर, उसके पास इंजीनियरिंग का नॉलेज है।
अगला, which of the following is the stage of promotion, निम्नलिखित में से कौन सा संवर्धन का चरण है? पहला है डिस्कवरी ऑफ एन आइडिया। भाई प्रमोशन का मतलब क्या होता है आपकी भाषा में? प्रमोशन का मतलब एक ऐसी प्रक्रिया जिसमें एक इंसान अपने बिजनेस के आइडिया को लाता है, कंसीव करता है और उस आइडिया को इंप्लीमेंट भी करता है, बिजनेस को स्टार्ट वगैरह करता है, और जितने भी बिजनेस को स्टार्ट करने से पहले शुरू के काम होते हैं वो सारा कुछ वो करता है। और जो इंसान प्रमोशन करता है उसको हम क्या कहते हैं? प्रमोटर कहते हैं। प्रमोटर का डिफिनीशन दिया गया सेक्शन 2 क्लॉज 69 ऑफ कंपनी एक्ट में। कहा गया कि प्रमोटर का मतलब हर वो इंसान जो कंपनी के बनने से पहले कंपनी के सारे काम पर्सनल कैपेसिटी में करे, उसे हम प्रमोटर कहते हैं। तो भाई प्रमोशन के स्टेप स्टेज में कौन कौन सा आता है? डिस्कवरी ऑफ एन आइडिया, एक विचार की खोज भी आता है। इन्वेस्टिगेशन एंड वेरिफिकेशन, मतलब हमने जो सोचा है क्या वो सच में संभव है कि नहीं। अगला असेंबलिंग द रिसोर्सेज, हमने जो सोचा है उसके लिए हमें कुछ संसाधनों की आवश्यकता होगी, उन संसाधनों को हम जुटाएंगे, this is called assembling the resources. इसका आंसर क्या हो जाएगा? ऑल ऑफ दीज, ये सभी के सभी हैं। Question number 10, liability of a sole proprietor is same question repeat हो गया, आपकी यूनिवर्सिटी कभी नहीं सुधर सकती है, ठीक है। एकाकी व्यापार का दायित्व तो होता है असीमित, अनलिमिटेड। नहीं, सारे क्वेश्चन में मत एक्सपेक्ट करो कि तुम्हारा सब सही हो जाएगा और सब रिपीट हो जाएगा। अब सही करवाना है सब तो सारथी में आना पड़ेगा आपको। अगला, which one of the following is not an auxiliary to trade, निम्नलिखित में से कौन सा व्यापार के लिए सहायक नहीं है? कौन सा नहीं है भाई? माइनिंग। माइनिंग क्या होता है? माइनिंग एक्सट्रैक्टिव इंडस्ट्री का एग्जांपल है, इसका एग्जांपल है। और एक्सट्रैक्टिव इंडस्ट्री प्राइमरी इंडस्ट्री में आता है, और ये पूछ क्या रहा है? टर्सरी इंडस्ट्री के बारे में पूछ रहा है। वही ऑक्सिलरी टू ट्रेड का हो या टर्सरी इंडस्ट्री का हो या सर्विस सेक्टर का हो। तो भाई ट्रांसपोर्टेशन आता है व्यापार की सहायक क्रियाओं में, इंश्योरेंस भी आता है, बीमा भी आता है, वेयर हाउसिंग यानी गोदाम वगैरह भंडारण वगैरह भी आता है। वेयर हाउसिंग समझते हो? सामान को स्टोर करना, it's called where housing. अगला, the occupation in which people work for others and get remunerated in return is known as, वह व्यवसाय जिसमें लोग दूसरों के लिए काम करते हैं और बदले में उन्हें कुछ मिलता है, उसे हम क्या कहते हैं? एम्प्लॉयमेंट। लेकिन मैं कहता हूं कि हमारे देश के जो कॉमर्स के स्टूडेंट्स हैं वो नौकर बनने के लिए नहीं, नौकर बनाने के लिए पैदा हुए हैं। नौकरी लेने के लिए नहीं, नौकरी देने के लिए पैदा हुए हैं। You are made for becoming a job giver and not for becoming a job seeker. ठीक है, तो भाई इसका आंसर क्या होगा? एम्प्लॉयमेंट। याद रखिएगा, जब कोई इंसान किसी दूसरे के लिए काम करे और उस काम के बदले में उसको पैसा मिले, दिस इज कॉल्ड एम्प्लॉयमेंट, रोजगार। ठीक, अगला question 13, goods imported for the purpose of export is known as, निर्यात के उद्देश्य, उद्देश्य से आयातित माल को डैश के रूप में जाना जाता है। मतलब एक ऐसा आइटम, एक ऐसा गुड्स जो इंपोर्ट किया गया है यूज करने के लिए नहीं, एक्सपोर्ट करने के लिए। हमने खरीदा दोबारा बेचने के लिए किसी दूसरे देश को। हमने चाइना से सामान खरीदा अमेरिका से बेच, अमेरिका को बेचने के लिए। इसको हम क्या कहते हैं? इसको हम लोग एंट्री पोर्ट भी कहते हैं और री एक्सपोर्ट भी कहते हैं। क्या कहते हैं इसको हम? एंट्री पोर्ट भी कहते हैं और री एक्सपोर्ट भी कहते हैं। इसको हिंदी में कहते हैं पुनः निर्यात या एंटरपोर्ट।
अगला question, all for each and each for all, इसके तो महारथी हैं आप लोग, मैंने तीनों प्रिंसिपल बताए हैं। एक सहकारी समिति, एक कोऑपरेटिव सोसाइटी तीन प्रिंसिपल्स पे काम करती है। कौन कौन सा है? Self help through mutual help, स्वयं की सहयोग पारस्परिक सहयोग से, पारस्परिक सहयोग से स्वयं की सहयोग। दूसरा all for each and each for all, सभी के लिए एक और एक के लिए सभी। और तीसरा वन मैन वन वोट। ये तीन सिद्धांत हैं, ये तीन पिलर्स हैं जिसपे पूरी कोऑपरेटिव सोसाइटी की नींव टिकी हुई है। ठीक है, कौन कौन से हैं? Self help through mutual help, स्वयं का सहयोग पारस्परिक सहयोग से। दूसरा all for each, each for all, सभी के लिए एक, एक के लिए सभी। तीसरा वन मैन वन वोट, हर इंसान को एक वोट मिलेगा। इसका आंसर क्या होगा? Cooperative society. अगर यहाँ पे क्वेश्चन ये पूछा होता कि वन शेयर वन वोट किसका प्रिंसिपल, कंपनी का है, कोऑपरेटिव सोसाइटी का नहीं है, याद रखिएगा। कुछ बच्चे कंफ्यूजन करके एग्जाम में गलत करके आते हैं, आगे साथ क्वेश्चन दिया भी होगा ये। अगला, liability of members in cooperative society, सहकारी समिति के सदस्यों का दायित्व होता है, कैसा होता है? Limited, unlimited, no liability, none of these, सीमित, असीमित, कोई दायित्व नहीं, इनमें से कोई नहीं। कैसा होता है भाई? लिमिटेड होता है। कोऑपरेटिव सोसाइटी की बात करें या कंपनी की बात करें, दोनों में सभी सदस्यों का दायित्व कैसा होगा? सीमित होगा। लेकिन सोल प्रोप्राइटरशिप में असीमित होगा, पार्टनरशिप में भी असीमित होगा। अच्छा, एक बच जा रहा है, Hindu undivided family, H U F, Hindu अविभाजित परिवार। इसमें क्या होता है? कर्ता का लाइबिलिटी अनलिमिटेड होगा और को पार्टनर्स का लाइबिलिटी लिमिटेड होगा, सीमित होगा। और एलएलपी भी होता है, लिमिटेड लाइबिलिटी पार्टनरशिप, उसमें एक होता है जनरल पार्टनर, एक होता है स्पेशल पार्टनर। जो जनरल पार्टनर होगा उसका लाइबिलिटी अनलिमिटेड होगा, लेकिन आप क्या याद रखेंगे, एलएलपी में सारे पार्टनर्स की लाइबिलिटी लिमिटेड होती है। ठीक है, अगला, maximum number of members in a private company is limited to, एक निजी कंपनी में सदस्यों की अधिकतम संख्या है कितने हो सकते हैं? दो सौ। अच्छा, न्यूनतम कितने जरूरी है कंपनी बनाने के लिए प्राइवेट कंपनी में? कम से कम दो मेंबर्स होने चाहिए अगर आपको प्राइवेट कंपनी बनानी है तो। अच्छा, अगर वन पर्सन बनानी है तो कौन कितने होने चाहिए? कम से कम एक। वन पर्सन कंपनी में कम से कम एक इंसान होना चाहिए, प्राइवेट कंपनी में कम से कम दो लोग होने चाहिए और पब्लिक कंपनी में कम से कम सात लोग होने चाहिए। ठीक, अच्छा, पार्टनरशिप बनाने तो कितने होने चाहिए? कम से कम दो। मैक्सिमम कितने हो सकते हैं? पचास। तो प्राइवेट कंपनी में याद रखिएगा मैक्सिमम नंबर ऑफ मेंबर्स 200 तक हो सकते हैं, 200 तक हो सकते हैं। अच्छा, क्या 200 से अधिक नहीं बना सकते हैं? तो फिर कन्वर्ट करो प्राइवेट कंपनी को अपने पब्लिक कंपनी में कन्वर्ट करो, कुछ स्पेशल लेजिस्लेशन नहीं है, दिमाग से निकाल दो। सेक्शन 13 और सेक्शन 14 लगेगा, यानी आपको कंपनीज एक्ट के हिसाब से अपनी कंपनी को प्राइवेट यानी निजी कंपनी से सार्वजनिक कंपनी में कन्वर्ट करना पड़ेगा, यानी इसका रूपांतरण करना पड़ेगा।
अगला 17, which of the following forms of business organisation has limited liability to its members, यानी निम्नलिखित में से किस प्रकार के व्यवसायिक संगठन का अपने सदस्यों के प्रति सीमित दायित्व होता है? अपने सदस्यों के प्रति कंपनी। अच्छा ध्यान से क्या पूछा गया, बहुत सही क्वेश्चन ड्राफ्ट किया गया है। Which of the following forms of business organisation has limited liability to its members? Business की लायबिलिटी लिमिटेड नहीं है, कंपनी की लायबिलिटी लिमिटेड नहीं है, कंपनी के मेंबर्स की लायबिलिटी लिमिटेड है। याद रखिएगा, कंपनी में कंपनी की लायबिलिटी लिमिटेड नहीं होती है, कंपनी के मेंबर्स की लायबिलिटी लिमिटेड होती है। ठीक है, कंपनी का अनलिमिटेड होता है, मतलब कंपनी की संपत्ति तब तक बेची जाएगी जब तक कंपनी के सारे दायित्व चुका नहीं दिए जाते हैं, यानी कंपनी के एसेट तब तक बेचे जाएँगे जब तक सारी लायबिलिटीज क्लियर नहीं हो जाती है। तो इसका हो जाएगा आंसर कंपनी। मैं आपको बहुत सारे क्वेश्चन ऐसे बता रहा हूँ जो यहाँ दिए नहीं हैं लेकिन आ सकते हैं एग्जाम में, वो बहुत इंपॉर्टेंट है आपके लिए। अगला, principle followed in a cooperative society, same question मैंने आपको बताया। सहकारी समिति में किस सिद्धांत का पालन किया जाता है? वन मैन वन वोट, एक व्यक्ति को एक वोट मिलेगा। ठीक है, अगला question, the structure in which there is a separation of ownership and management as per law is called. एक संरचना जिसमें कानून के अनुसार स्वामित्व एवं प्रबंधन का पृथक्करण किया गया है, मतलब कंपनी। कंपनी में मालिक अलग होता है और मैनेजमेंट अलग होता है। मैनेजमेंट कौन करते हैं कंपनी में? बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स, और मालिक कौन होता है? शेयर होल्डर या मेंबर। ठीक है, अच्छा किसमें इन दोनों का सेपरेशन नहीं है? जो मालिक है वही मैनेजमेंट भी है। सोल प्रोप्राइटर में भी नहीं है, पार्टनरशिप में भी नहीं है, हिंदू अनडिवाइडेड फैमिली में भी नहीं है, लिमिटेड लायबिलिटी पार्टनरशिप में भी नहीं है। हाँ, लेकिन एलएलपी में एक चीज होता है कि एलएलपी में जो मेन पार्टनर होता है उसे हम कहते हैं डीपी, यानी डेजिग्नेटेड पार्टनर। खैर वो आपके सिलेबस में नहीं है, बस इतना याद रखिए कि सोल प्रोप्राइटरशिप में मैनेजमेंट भी वही करेगा, मालिक भी वही होगा। पार्टनरशिप में मैनेजमेंट भी तुम ही करोगे, मालिक भी तुम ही हो। एचयूएफ में मालिक भी तुम ही हो, मैनेजमेंट भी तुम ही करोगे। लेकिन कंपनी में अलग है। अच्छा, कोऑपरेटिव सोसाइटी में भी अलग होता है। कोऑपरेटिव सोसाइटी में कौन मैनेजमेंट करता है? मैनेजिंग कमेटी। क्या कहते हैं? कोऑपरेटिव सोसाइटी के मैनेजमेंट का जिम्मा होता है मैनेजिंग कमेटी का, उसके मालिक होते हैं उसके मेंबर्स, उसके सब्सक्राइबर्स। अगला question, registration is compulsory in, कहाँ रजिस्ट्रेशन कंपलसरी है? भाई कंपनी बनाना है तो कंपनी का एग्जिस्टेंस ही तब आता है जब कंपनी रजिस्टर होती है, और कंपनी को आईएनसी 11 में, किसमें? आईएनसी 11 में सीओआई मिलता है, यानी सर्टिफिकेट ऑफ इनकॉर्पोरेशन, यानी पंजीयन का प्रमाण पत्र मिलता है। ठीक है, चलिए अगला question, minimum number of directors in a private company. निजी कंपनी में न्यूनतम निदेशकों की संख्या कितनी है? कम से कम दो डायरेक्टर्स होने चाहिए प्राइवेट कंपनी में। अच्छा, पब्लिक कंपनी में कितने होते हैं कम से कम? अगर आपको पब्लिक कंपनी खोलनी है तो कम से कम तीन डायरेक्टर्स होने चाहिए, कम से कम। मैं मिनिमम की बात कर रहा हूँ, मैक्सिमम की बात नहीं कर रहा हूँ। कम से कम कितने होंगे प्राइवेट कंपनी में? दो, और पब्लिक कंपनी में तीन, वन पर्सन कंपनी में वन। अच्छा, मैक्सिमम कितने हो सकते हैं तीनों में?
पंद्रह हो सकते हैं। पंद्रह से भी ज्यादा कर सकते हैं। क्या करना पड़ेगा? स्पेशल रेजोल्यूशन पास करना पड़ेगा, विशेष प्रस्ताव को पारित करना पड़ेगा कंपनी के एजीएम में, कंपनी के वार्षिक आम बैठक में। अगला 22, Hindu succession act was passed in, Hindu उत्तराधिकारी अधिनियम किस सन में पारित किया गया? 1956 में। अच्छा, हिंदू सक्सेशन एक्ट 1956 पुरानी बात हो गई। अब हिंदू सक्सेशन एक्ट 1956 को अमेंड करके एक नया कानून पास किया गया, हिंदू सक्सेशन अमेंडमेंट एक्ट 2005। कौन सा है? हिंदू सक्सेशन अमेंडमेंट एक्ट 2005। और इसमें यह कहा गया कि जितना राइट मेल मेंबर्स को है एचयूएफ में, उतना ही फीमेल मेंबर्स को भी है, दोनों को बराबर अधिकार दे दिए गए। अगला question, the relation of promoters with the companies, प्रवर्तकों के साथ कंपनी का संबंध होता है। ध्यान से, प्रमोटर ना तो कंपनी का ट्रस्टी होता है ना तो कंपनी का एजेंट होता है। प्रमोटर कंपनी के साथ फ्यूडिशरी रिलेशनशिप को मेंटेन करता है। फ्यूडिशरी रिलेशनशिप यानी कंपनी के साथ विश्वास का संबंध, यानी जो प्रमोटर कहेगा वो कंपनी सच मानेगी और जो कंपनी कहेगी वो प्रमोटर सच मानेगा। एक दूसरे को एजेंट नहीं है, एक दूसरे के ट्रस्टी नहीं है, ट्रस्ट नहीं चल रहा है यहाँ पे, कंपनी चल रही है, ठीक है। ऑप्शन बी हो जाएगा, विश्वास आश्रित संबंध होता है। Mining is an example of, mining इसका एग्जांपल है भाई, खनन। माइनिंग में क्या करते हैं? जमीन के नीचे से चीजों को एक्सट्रैक्ट करते हैं, बाहर निकालते हैं। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? एक्सट्रैक्टिव इंडस्ट्री, निष्कर्षण उद्योग। जैसे पेट्रोलियम है, कोयला है, ये सब माइनिंग है। अगला, the head of joint Hindu family business is called. तो भाई संयुक्त हिंदू व्यवसाय के जो सबसे हेड, अ, मेंबर होता है उसे हम कर्ता कहते हैं। अच्छा, कर्ता कौन बन सकता है? जो परिवार का सबसे बड़ा, सबसे बुजुर्ग सदस्य है। जनरली एच यू एफ में जो कर्ता होता है वो दादाजी होते हैं, और दादाजी चले गए तो पिताजी बन जाते हैं, पिताजी चले गए तो माताजी बन जाती हैं, ठीक है, ऐसे होता है। अगला question, the partners of a partnership firm have unlimited liability, this means that. साझेदारी फर्म में साझेदारों का दायित्व तो असीमित होता है। इसका मतलब क्या है? मैंने आपको बताया कि जरूरत पड़ने पे जब बिजनेस इंसॉल्वेंट हो जाए, बिजनेस के पास उतनी संपत्ति ना हो जितना कि उसके कर्जे हैं, तो पार्टनर्स की व्यक्तिगत संपत्ति भी बेची जाएगी, पार्टनर्स के पर्सनल एसेट्स को भी सेल कर दिया जाएगा, ठीक है। इसका आंसर क्या होगा? Partners personal assets can be used to repay the firm's debt और लायबिलिटी, इसका ऑप्शन बी हो जाएगा। अब कंपनी में ऐसा हो सकता है क्या? नहीं, नहीं हो सकता है, क्योंकि कंपनी में लायबिलिटी लिमिटेड होती है मेंबर्स की, कंपनी की नहीं। अगला, the one who is specialised in promotion of a new business is known as. वह जो एक नए व्यवसाय के प्रचार में विशिष्ट है उसे हम क्या कहते हैं? स्पेशलाइजेशन किसके पास होता है? एक प्रोफेशनल व्यक्ति के पास होता है, उसे हम क्या कहते हैं? Professional promoter.
शार्क टैंक इंडिया देखा, वो सब क्या करते हैं, जैसे उसमें से कुछ ऐसे लोग होते हैं जो नया बिजनेस का आइडिया लेके आते हैं और बेच देते हैं, कहते हैं ले जाओ शार्क, हमारा बिजनेस ही खरीद लो। They are called as professional promoters. और कुछ होते हैं ना जो प्रमोशन करेंगे और बिजनेस को चलाएंगे भी, वो शार्क टैंक इंडिया में आएंगे फंडिंग उठाने के लिए, और कुछ आते हैं बेच देते हैं बिजनेस ही, उसे हम कहेंगे प्रोफेशनल प्रमोटर। अगला, all the risk are borne by one person under, सभी जोखिम एक व्यक्ति द्वारा वहन किया जाएगा, किसमें? सोल प्रोप्राइटरशिप में, एकाकी स्वामित्व में। Registration of firm is, partnership firm का रजिस्ट्रेशन करना कैसा है? वॉलेंट्री है, इच्छा है तो करवा लो, नहीं तो मत करवाओ, बट एडविजिबल क्या है कि करा लो। आपको सलाह देना है एज अ कंपनी सेक्रेटरी या फिर एज अ चार्टेड अकाउंटेंट। कल को अगर आप सीए या सीएस बन जाते हैं या फिर कोई भी प्रोफेशनल बनते हैं तो आप, आपके पास कोई आएगा कहेगा भाई पार्टनरशिप बना रहा हूँ, रजिस्टर करवा लो कि नहीं, तो सलाह देना, कहना देखो एक काम करो, एक साल तक ऐसे ही काम करो बिना रजिस्ट्रेशन के, और अगर लग रहा है तुमको एक साल के बाद कि हाँ तुम दोनों एक दूसरे को सह सकते हो, तुम दोनों की आइडियोलॉजी मैच होती है, तुम दोनों का विजन सेम है, तो फिर साथ में आप लोग काम कर सकते हैं। ठीक है, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? वॉलेंट्री होती तो ऐच्छिक है लेकिन करा लेना चाहिए, कोई मैंडेटरी नहीं है। अच्छा, वॉलेंट्री की जगह पे और भी क्वेश्चन आ सकता है, यहाँ पे वॉलेंट्री की जगह पे इलेक्टिव भी कहा जा सकता है या फिर ऑप्शनल भी इसको कहा जा सकता है। तो ऑप्शनल हो, इलेक्टिव हो या वॉलेंट्री हो, बात एक ही है। अगला question thirty, which one is incorrect in case of a public company. Public company में कौन सा चीज गलत है, कौन सा कथन सही नहीं है? आर्टिफिशियल पर्सन, भाई पब्लिक कंपनी आर्टिफिशियल पर्सन होती है, पब्लिक कंपनी और प्राइवेट कंपनी, कंपनी है तो आर्टिफिशियल पर्सन है, because it is created by persons, created by persons, और पर्संस ने क्या बनाया था? लॉ। अब देखिए परपेचुअल सक्सेशन, मेंबर आए जाए मरे जिए, कंपनी के एग्जिस्टेंस पे कोई प्रभाव नहीं पड़ता है। सेपरेट एंटिटी होती है भाई, कंपनी अलग है, कंपनी का मालिक अलग है, कंपनी अलग है, कंपनी का मैनेजमेंट अलग है, सब तो अलग ही होता है। लेकिन पब्लिक कंपनी में शेयर्स की ट्रांसफरेबिलिटी फ्री होती है, प्राइवेट कंपनी में शेयर्स के ट्रांसफर पे रिस्ट्रिक्शन होता है। ठीक है, तो नॉन ट्रांसफरेबिलिटी ऑफ शेयर्स इसका आंसर होगा। समझ में आया क्यों होगा? क्योंकि पब्लिक कंपनी शेयर्स को ट्रांसफर कर सकती है आसानी से, कोई दिक्कत नहीं है, स्वतंत्र रूप से, लेकिन प्राइवेट कंपनी पे प्रतिबंध होता है कि आप अपने शेयर्स को ट्रांसफर तो कर सकते हैं but subject to some restrictions, कुछ प्रतिबंध लगाए गए। अगला question, the objective of business is, business का ऑब्जेक्टिव क्या होता है भाई? व्यवसाय का उद्देश्य क्या होता है? प्रॉफिट कमाना, प्रॉफिट अर्निंग। अच्छा, क्या बिजनेस का एकमात्र उद्देश्य, उद्देश्य है प्रॉफिट कमाना? गलत बात। बिजनेस का तीन उद्देश्य होता है, कौन कौन सा? ऑर्गेनाइजेशनल ऑब्जेक्टिव, Social objective and personal objective. अब इस ऑर्गेनाइजेशनल ऑब्जेक्टिव यानी संगठनात्मक उद्देश्य में तीन उद्देश्य आते हैं। एसपीजी, एसपीजी मतलब स्पेशल प्रोटेक्शन ग्रुप नहीं, क्या? सर्वाइवल, प्रॉफिट, ग्रोथ। मतलब प्रॉफिट तो ऑर्गेनाइजेशनल ऑब्जेक्टिव के अंदर का एक छोटा सा हिस्सा है, इसके अलावा संगठन के और भी उद्देश्य होते हैं भाई, व्यक्तिगत उद्देश्य होते हैं, सामाजिक उद्देश्य होते हैं। तो क्या हम प्रॉफिट को टिक कर दें? नहीं। बिजनेस का ऑब्जेक्टिव होता है प्रॉफिट भी कमाए और समाज के प्रति अपनी जिम्मेदारी भी निभाए। तो इसका आंसर क्या होगा? प्रॉफिट विथ सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी। क्या होगा आंसर इसका? याद रखेंगे ना, केवल प्रॉफिट नहीं होगा इसका answer, profit with social responsibility. अच्छा, आज तो बिजनेसेस के लिए सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी कंपलसरी कर दिया गया कंपनीज के लिए। क्या कहा गया है कि कोई भी कंपनी जिसका टर्नओवर एक हजार करोड़ या उससे ज्यादा है, उसका पेड अप शेयर कैपिटल 500 करोड़ या उससे ज्यादा है, उसका नेट जो प्रॉफिट है वो 5 करोड़ या उससे ज्यादा है, तो उस कंपनी को 2% of average annual profit of last preceding three financial year donate करना पड़ेगा सीएसआर में, यानी समाज के कल्याण में। तो आप नहीं भाग सकते हैं, आप सोल प्रोप्राइटर नहीं देगा कोई दिक्कत नहीं है, पार्टनरशिप नहीं देगा कोई दिक्कत नहीं, कंपनी को धर लिया गया है, अब वो तुमको तो देना पड़ेगा अगर इस दायरे में तुम आते हो तो। अगला, a partner who is not actually involved in the partnership but lends his name for the public relation purposes. एक साझेदार जो वास्तव में साझेदारी में शामिल नहीं है लेकिन जनसंपर्क उद्देश्यों के लिए अपना नाम उधार देता है, उसे हम क्या कहते हैं? नॉमिनल पार्टनर। जैसे मान लो मैं हूं, आप लोगों ने चार लोगों ने पार्टनरशिप खोला, थोड़ा बहुत नाम तो मेरा है ना, इतना तो मानते हैं ना, थोड़ा बहुत नाम है, लगभग एक लाख बच्चे तुमको जानते ही होंगे। अब तुम लोग बिजनेस स्टार्ट किए, तुम लोग कहे सर हम लोग का तो कोई नाम नहीं है, हम लोग स्टूडेंट हैं, अभी स्टार्ट कर रहे हैं, एक काम करें अपना नाम लेंड कर दीजिए। आप कह दीजिए ना आके कभी हमारे कॉन्फ्रेंस में, हमारे किसी इवेंट में कि मैं भी इस पार्टनरशिप का पार्टनर हूं, क्योंकि आप कहेंगे तो हो सकता है कुछ लोग आ जाएं। अच्छा चलो हम तो छोटे आदमी हैं, अमिताभ बच्चन को बुला लो अपने पार्टनरशिप में, कितने सारे फैंस हैं उसके, नहीं? और क्या अमिताभ बच्चन तुम्हारे, उसके पास उतना फुर्सत है कि तुम्हारे पार्टनरशिप में आके बिजनेस करेगा? वो बस अपना नाम दे दिया कि यूज करो, इसको हम क्या कहते हैं? नॉमिनल पार्टनर। लेकिन लाइबिलिटी नॉमिनल पार्टनर की भी कैसी होती है? अनलिमिटेड होती है। भले तुम बिजनेस नहीं कर रहे हो, तुमको प्रॉफिट का हिस्सा नहीं मिलेगा, तुम कैपिटल नहीं लगाओगे, लेकिन फिर भी तुम्हारी लाइबिलिटी अनलिमिटेड होगी, असीमित दायित्व होगा। 33, dash company does not invite the public to subscribe to its share capital. Dash company अपने शेयर पूंजी की सदस्यता के लिए जनता को आमंत्रित नहीं करती है, नहीं करती है, नहीं कर सकती है, नहीं कर सकती है, कर ही नहीं सकती है। ये कौन है? Private company. Private company चाह कर भी पब्लिक को शेयर्स नहीं बेच सकती है, डिबेंचर्स, कोई भी सिक्योरिटी इशू नहीं कर सकती है पब्लिक को। किससे डील करेगी प्राइवेट कंपनी? तुम प्राइवेट कंपनी हो, तुम प्राइवेट लोगों से डील करना, तुम चुनिंदा लोगों से डील करना, ठीक है, निजी कंपनी हो जाएगा, प्राइवेट कंपनी हो जाएगा। अगला, the life of a sole proprietor business is, sole proprietor business का लाइफ कैसा होता है? अनस्टेबल होता है। अच्छा, वेरी शॉर्ट नहीं होगा। क्यों नहीं होगा वेरी शॉर्ट? भाई कौन जानता है कि भाई सोल प्रोप्राइटर, कुछ ऐसे सोल प्रोप्राइटरशिप हैं जो बहुत लंबे समय तक चलते हैं, हो सकता है मान लो मैं नहीं रहा, मेरा बेटा चला रहा है, मेरा बेटा नहीं रहा, मेरा बेटे का बेटा चला रहा है, मेरा नाती चला रहा है। तो सोल प्रोप्राइटरशिप जो होता है ना, इसकी लाइफ अनस्टेबल होती है, शॉर्ट नहीं होती है। मतलब कुछ जरूरी नहीं है कि चलेगा ही, हो सकता है खूब चले, हो सकता है ना भी चले, अस्थिर है। ठीक है, चलिए अगला question, which of the following is a specific form of business organisation where membership is by birth. निम्नलिखित में से कौन सा व्यापारिक संगठन का एक विशिष्ट रूप है जहां सदस्यता जन्म से होती है? हिंदू अनडिवाइडेड फैमिली, HUF इसको शॉर्ट में कहते हैं। क्या कहते हैं? HUF, Hindu अविभाजित परिवार। जैसे आप किसी परिवार में जन्म लेते हैं तुरंत आप उस परिवार के मेंबर बन जाते हैं। ठीक है, अगला question, a prospectus is issued by dash द्वारा एक प्रविवरण जारी किया जाता है। भाई प्रोस्पेक्टस कौन इशू कर सकता है? जो शेयर्स पब्लिक को इशू कर सकता है वही तो प्रोस्पेक्टस इशू कर सकता है। तो कौन इशू कर सकता है? पब्लिक कंपनी, सार्वजनिक कंपनी कर सकती है। अगला question, personal contact and secrecy are features of, व्यक्तिगत संपर्क एवं गोपनीयता किसकी विशेषताएं हैं? सोल प्रोप्राइटरशिप। पार्टनरशिप में भी हो सकता है, लेकिन यहाँ पे बोला गया पर्सनल कॉन्टेक्ट, मतलब एक ही इंसान तक पूरी चीजें लिमिटेड होगी। सीक्रेसी की बात होती तो पार्टनरशिप भी आंसर हो सकता था, लेकिन पर्सनल कॉन्टेक्ट एंड सीक्रेसी, ज्यादा सीक्रेसी कहाँ होगी भाई? सोल प्रोप्राइटर में। सारी बात बस हम जानते हैं, ना कोई पार्टनर है ना किसी को बताना है। और कंपनी में तो बिल्कुल नहीं होता है, कंपनी में मेंबर्स को तो बताना ही है, कंपनी सेक्रेटरी को बताना ही है, ऑडिटर को बताना ही है, सरकार को भी बताना है। तो वहां पे बहुत ज्यादा पब्लिक डिस्क्लोजर होते हैं और इसके साथ साथ मेंबर्स के भी डिस्क्लोजर होते हैं। लेकिन सोल प्रोप्राइटरशिप में अकेले हो भाई, खुद को बताओ, दुनिया भर को बताने की जरूरत नहीं है। A firm will automatically be dissolved in case of, एक फर्म स्वतः रूप से भंग हो जाएगी यदि, कैसे? ऑप्शन है death of a partner, running into losses, partners become handicap, none of these. अब ध्यान से सुनिएगा, डिसोल्यूशन, डिसोल्यूशन मतलब क्या होता है? जब हम बंद कर रहे हैं, देखो दो चीजें बंद होती हैं, एक होता है पार्टनरशिप डिसॉल्व हो रहा है, क्या हो रहा है? पार्टनरशिप डिसॉल्व हो रहा है, एक होता है पार्टनरशिप फर्म डिसॉल्व हो रहा है। पार्टनरशिप डिसॉल्व होने का मतलब क्या है? पार्टनर्स के बीच में जो पुराना एग्रीमेंट था वो खत्म हो रहा है, अब एक नया एग्रीमेंट बन रहा है। मान लो पहले हम और ये पार्टनर थे, अब आपको भी पार्टनर बनाना है, तो नए सिरे से एग्रीमेंट को बनाना पड़ेगा। Admission of a new partner, reconstitution of partnership deed. आपने सुना होगा कि जब भी कोई नया पार्टनर आएगा, जब भी कोई पुराना पार्टनर छोड़ के जाएगा, या फिर जब पार्टनर्स को लग रहा है कि नहीं प्रॉफिट का रेशियो मुझे बढ़ाना या घटाना है, तो उस केस में आपको पार्टनरशिप को दोबारा, एग्रीमेंट को दोबारा बनाना पड़ेगा। This is called dissolution of partnership and forming of a new partnership agreement. पुराना पार्टनरशिप एग्रीमेंट खत्म हो गया, नया पार्टनरशिप एग्रीमेंट बन गया। अगला होता है डिसोल्यूशन ऑफ फर्म। यहाँ पे पूछा गया है firm will automatically be dissolved. अच्छा, एक पार्टनर की मृत्यु से फर्म ऑटोमेटिकली डिसॉल्व हो जाएगी क्या? एक पार्टनर मरा, फर्म ऑटोमेटिकली डिसॉल्व हो जाएगी? यहाँ पर चाहिए डेथ ऑफ ऑल पार्टनर्स, ठीक है, अब देखो यहाँ पे answer death of a partner, partner ही होगा। क्यों? क्योंकि हम यहाँ पे ये मान के चल रहे हैं कि हमारे पार्टनरशिप में दो ही पार्टनर है और जब एक मर जाएगा तो बचेगा कितना, एक। तो पार्टनरशिप कहाँ रहा भाई, वो तो सोल प्रोप्राइटरशिप हो गया, मतलब फर्म डिसॉल्व हो गया। तो इसका आंसर हो जाएगा डेथ ऑफ ए पार्टनर। अगला सोल प्रोप्राइटरशिप, अब देखो यहाँ पे सोचना पड़ेगा कि यूनिवर्सिटी कैसे सोच रही है, ये मैटर नहीं करता है बाबू कि तुम कैसे सोच रहे हो। हो सकता है तुम्हारे पास बहुत ज्ञान हो, लेकिन यूनिवर्सिटी कहती कोई बात नहीं बेटा, तुम अपना ज्ञान अपने पास रखो, हमारी तरफ से सोचो तब नंबर देंगे, नहीं तो नहीं देंगे। अगला question, sole proprietorship is suitable in case of, एकाकी स्वामित्व तो निम्नलिखित के किस मामले में सुटेबल होता है बताइए। Small capital intensive industry, small business operation, large scale management, none of these. भाई बड़ा मैनेजमेंट है तो कंपनी बनाना पड़ेगा। कैपिटल इंटेंसिव इंडस्ट्री, बहुत ज्यादा कैपिटल इन्वेस्टमेंट लग रहा है तो कंपनी बनाना पड़ेगा भाई। बहुत ज्यादा कैपिटल इन्वेस्टमेंट मतलब बहुत ज्यादा पैसा लग रहा है, 100 करोड़ 500 करोड़। भाई कौन सा इंसान है जिसके पास 500 करोड़ होगा इसे इन्वेस्ट कर देगा? मुकेश अंबानी थोड़ा ना बैठे हैं सब लोग कि 500 करोड़ 1000 करोड़ ऐसे इन्वेस्ट कर देंगे। इसका आंसर क्या होगा? स्मॉल बिजनेस ऑपरेशन, लघु व्यवसाय संचालन। Last question, a person can not be a nominee in more than dash one person company. तो भाई एक इंसान एक ही कंपनी का नॉमिनी भी बन सकता है और एक इंसान एक ही कंपनी का मेंबर भी बन सकता है, वो ओपीसी का, ठीक है। तो इसका आंसर हो जाएगा ए। तो दैट्स इट, ये था आपका 40 question, most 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 important question. यहाँ से काफी सारे क्वेश्चन एग्जाम में आएंगे। और अगर अभी तक आपने सारथी बैच को ज्वाइन नहीं किया, जल्दी से जाइए, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया गया टारगेट गुरुकुल मोबाइल ऐप का, वहां से ऐप डाउनलोड करिए, सारथी को ज्वाइन करिए। और हाँ, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में WhatsApp Group का लिंक दिया गया, उसको जरूर फॉलो कर लीजिएगा, उसको जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा, उसमें कोई पेमेंट नहीं लग रहा है। और हाँ।